हेलो बच्चों, ARASTU EDUCATION में आपका स्वागत है। आज हम atgred अभ्यास पुस्तिका से कक्षा छठवीं के विषय सामाजिक विज्ञान के इतिहास खंड से पेज नंबर 108 में वर्णित अध्याय 10 नये साम्राज्य और राज्य के प्रश्नोत्तर हल करेंगे। उम्मीद है आपने इस अध्याय का अध्ययन कर लिया होगा। तो चलिए हम प्रश्नोत्तर हल करते हैं। अध्याय 10 है नये साम्राज्य और राज्य। इसका प्रश्न क्रमांक 1 है, वंशावली से हमें कौन सी जानकारी प्राप्त होती है? तो इसका उत्तर लिखिए, वंशावली से हमें वंश की जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न क्रमांक 2 है, हर्षचरित्र के लेखक कौन थे? इसमें किस शासक के बारे में जानकारी मिलती है? इसका उत्तर लिखिए, हर्षचरित्र के लेखक बाणभट्ट हैं। इससे गुप्त वंश के शासक हर्षवर्धन की जानकारी मिलती है। प्रश्न क्रमांक 3 देखिए, पुलकेशिन द्वितीय किस वंश का प्रसिद्ध राजा था? उनके बारे में जानकारी कहाँ से पता चलती है? इसका उत्तर लिखिए, पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश के प्रसिद्ध राजा थे। इनके बारे में हमें उनके दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा रचित प्रशस्ति से पता चलता है। प्रश्न क्रमांक 4 है, पल्लवों व चालुक्यों के राज्य किन किन क्षेत्रों में फैले हुए थे? इसका उत्तर लिखिए, पल्लवों का राज्य उनकी राजधानी कांचीपुरम के आसपास के क्षेत्रों से लेकर कावेरी नदी के डेल्टा तक था, जबकि चालुक्यों का राज्य कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के बीच स्थित था। प्रश्न क्रमांक 5 है, पल्लव व चालुक्य राजाओं के प्रशासन की मुख्य विशेषताएं लिखिए। इसका उत्तर लिखेंगे, पहला, प्रशासन की प्राथमिक इकाई गांव होते थे। दूसरा, प्रशासकीय पद अनुवांशिक थे। तीसरा, एक ही व्यक्ति कई पदों में कार्य करता था। प्रश्न क्रमांक 6 है, इस काल की सैनिक व्यवस्था के बारे में विवरण दीजिए। इसका उत्तर लिखेंगे, इस काल में सेना हाथी, रथ, घुड़सवार और पैदल सिपाही होते थे। इसके अलावा सेना नायक भी होते थे। सेना नायक को कोई स्थायी वेतन नहीं दिया जाता था, बल्कि भूमि दान दी जाती थी।
प्रश्न क्रमांक सात, पल्लव काल में सभा से क्या आशय था? ये अपना कार्य किस प्रकार करती थी? इसका उत्तर लिखिए। पल्लव काल में ब्राह्मण भूस्वामियों के संगठन को सभा कहते थे। ये सभाएँ उपसमिति के ज़रिए सिंचाई, खेतीबाड़ी के काम, सड़क निर्माण, स्थानीय मंदिरों की देखरेख आदि करती थी। प्रश्न क्रमांक आठ देखिए। पल्लवों व चालुक्यों के राज्यों को किस वंश के राजाओं द्वारा समाप्त किया गया? इसका उत्तर लिखेंगे। पल्लवों और चालुक्यों को राष्ट्रकूट तथा चोल वंशों के राजाओं द्वारा समाप्त कर दिया गया। प्रश्न क्रमांक नौ देखेंगे। प्राचीन काल में राजा क्या क्या साजो सामान लेकर यात्रा करते थे? इसका उत्तर लिखिए। प्राचीन काल में राजा हथियार, बर्तन, खाने का सामान जैसे बकरी, हिरण, खरगोश, सब्ज़ियाँ, मसाले, रोज़मर्रा के उपयोग वाली सभी चीज़ें आदि लेकर यात्रा करते थे। प्रश्न क्रमांक दस है, इस काल में जनसाधारण से संबंधित जानकारी किन साधनों से प्राप्त होती है? इसका उत्तर लिखेंगे। इस काल में जनसाधारण की जानकारी नाटकों से मिलती है, जैसे कालिदास के प्रसिद्ध नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम से प्राप्त होती है, जिससे इस काल के जनसाधारण की जानकारी मिलती है। दूसरा है, कुछ विदेशी यात्रियों के यात्रा वृत्तांत से जानकारी मिलती है, जैसे चीनी यात्री फाह्यान के यात्रा वृत्तांत से हमें जानकारी मिली है। इस प्रकार हमारा अध्याय दस समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाले और भी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।